तो अर्जुन राम मेघवाल को यूपी चुनाव का सह प्रभार बनाए जाने पर सह प्रभारी बनाए जाने पर हमारे सहयोगी अविनाश तिवारी ने उनसे खास बातचीत की है, सुनते हैं।
उत्तर प्रदेश के सह प्रभारी बनाए गए हैं केंद्रीय संसदीय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद है। सर, कितनी बड़ी चुनौती है और किस तरीके से पिछले टारगेट को फिर से अचीव करने के लिए आप लोग काम करेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में जिन जिन राज्यों में चुनाव होते हैं उनमें संगठन के भी प्रभारी बनाए जाते हैं, सह प्रभारी बनाए जाते हैं, चुनाव के भी प्रभारी और सह प्रभारी बनाए जाते हैं। उसी श्रृंखला के तहत आज के ये जो अरुण सिंह जी ने सूची जारी की है, हमारे जो राष्ट्रीय महामंत्री हैं, वो उसी श्रृंखला का पार्ट है। जहाँ तक आपने कहा शासन, तो मैं लगातार जो देख पा रहा हूँ और महसूस कर पा रहा हूँ, उत्तर प्रदेश में सुशासन और विकास ये दो ऐसे मुद्दे रहे जिनके कारण हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी की जो नीतियां थी उनका इम्प्लीमेंटेशन भी बेटर ढंग से योगी जी की सरकार ने किया और हर वर्ग को राहत पहुंचाने का काम किया। तो जब सुशासन और डेवलपमेंट तेजी से आगे बढ़ता है किसी राज्य में, तो वो सरकार रिपीट होने के उसके पूरे चांस रहते हैं।
अपार जन समर्थन मिला था दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में, तीन सौ पच्चीस सीटें आई थी गठबंधन के साथ। इस बार क्या आपको लगता है कि वही इसने वही अपार जन समर्थन आप पाने में कामयाब होंगे?
भारतीय जनता पार्टी को जो समर्थन मिला था, ऐसा ही समर्थन इस बार भी मिलने जा रहा है, आप निश्चित मानिए।
सर, एक आखिरी सवाल है, आपको जिम्मेदारी दे दी गई है तो उत्तर प्रदेश प्रवास कब करेंगे, कब उत्तर प्रदेश जाएंगे और जनता से बीच में बात संवाद करेंगे?
हमारे भारतीय जनता पार्टी में जैसे ही प्रभार दिया जाता है उसी समय से काम शुरू हो जाता है। तो अब आप निश्चित बहुत जल्दी एक दो दिनों में देखेंगे प्रवास हमारा, ठीक है।
यूपी उत्तराखंड में विधानसभा चुनावों को लेकर बीजेपी ने आज प्रभारी और सह प्रभारियों की घोषणा कर दी है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा ने प्रभारियों की नियुक्ति की है। यूपी में केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव के लिए प्रभारी होंगे। वहीं इस टीम में सात सह प्रभारियों की भी नियुक्ति की गई है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर, अर्जुन मेघवाल, शोभा करंदलाजे और राज्यसभा सांसद विवेक ठाकुर के साथ ही राज्यसभा सांसद सरोज पांडे, हरियाणा के पूर्व मंत्री कैप्टन अभिमन्यु और केंद्रीय राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी यूपी में मिशन दो हज़ार बाईस के लिए सह प्रभारी बनाई गई हैं। वहीं बात उत्तराखंड की करें तो केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी को उत्तराखंड का चुनाव प्रभारी बनाया गया, जबकि सांसद लॉकेट चटर्जी के साथ राष्ट्रीय प्रवक्ता आर पी सिंह सह प्रभारी होंगे। तो बीजेपी की टीम तैयार हो चुकी है मिशन दो हज़ार बाईस के लिए। यूपी बीजेपी के क्षेत्रीय चुनाव प्रभारी जो हैं उनकी जानकारी भी हम आपको दे रहे हैं। कैसे बीजेपी ने इस वक्त रणनीति तैयार की है, एक बड़ी टीम का ऐलान किया गया है उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के लिए।